आज मैं जीएनएम फर्स्ट ईयर का अगले टॉपिक के बारे में बात करने जा रहा हूँ, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग टॉपिक का। वाटर प्यूरिफिकेशन, जल का शुद्धिकरण। जल का शुद्धिकरण आप स्मॉल लेवल पर कैसे करेंगे? जल का शुद्धिकरण क्यों जरूरी है, इसका महत्व हम लोग के जीवन में क्या है? फर्स्ट हम थोड़ी सी बात करेंगे कि जल शुद्धिकरण करने के पीछे क्या कारण है। इसमें एक टॉपिक है जल के द्वारा फैलने वाली बीमारियां। यदि आप शुद्ध जल का सेवन नहीं करते हैं तो विभिन्न प्रकार की बीमारियां आपके शरीर में फैल सकती हैं और वो बीमारियां हैं आपको जल से फैलने वाली viral, bacterial, protozoal, helminthic. Viral बीमारी में आपको हेपेटाइटिस ए, डायरिया, रोटा वायरस और इस टाइप की बीमारियां फैल सकती है। बैक्टीरियल बीमारी में आपको जैसे जीवाणु से संबंधित बीमारियां आपको फैल सकता है, टाइफाइड, पीलिया, टाइफाइड, कॉलरा। प्रोटोजोअल बीमारी में फैल सकता है आपको अमीबियासिस। हेलमेंथिक बीमारी में फैल सकता है आपको राउंड वर्म, थ्रेड वर्म और इस टाइप की बीमारियां आपके शरीर में फैल सकती हैं यदि आप वाटर प्यूरिफिकेशन मतलब कि आप जुल शुद्ध जल का सेवन नहीं कर सकते हैं तो ऐसी स्थिति में आपके शरीर में जल संबंधी इन बहुत सी बीमारियां हो सकती हैं। इसलिए जल का शुद्धिकरण करना बहुत ज़रूरी है और जल का शुद्धिकरण करने के बहुत से तरीके भी हैं।
जैसे हम बात करेंगे डोमेस्टिक लेवल पर, मीन्स कि घरेलू लेवल पर। आप देखते होंगे घरेलू लेवल पर, मतलब कि घर पे बहुत से लोग पानी को, जहाँ पानी बहुत ज़्यादा गंदा रहता है वहाँ पे लोग पानी को उबाल के पीते हैं। पानी को उबाल के पीने के पीछे कारण होता है कि पानी पानी में यदि किसी भी प्रकार के कोई बैक्टीरियल होगा, प्रोटोजोअल होगा, वो क्या हो, होगा, उबालने के कारण वो ख़त्म हो जाएंगे, वो मर जाएंगे और आपको शरीर में किसी भी प्रकार का हानि नहीं पहुंचाएंगे। एक वो हो गया इसको उबालना। दूसरा, कपड़े से फिल्टर करना, मतलब कपड़े से पानी को छानना। करते क्या है हम लोग, पहले उबालते हैं, उबालने के बाद पानी को छान लेते हैं ताकि जो मरा हुआ कोई भी बैक्टीरिया, प्रोटोजोअल कुछ भी है, चाहे कोई भी डस्ट है, धूल कण है, अनवांटेड चीज़ है, वो छन जाता है और आसानी से आप पानी को पी सकते हैं और इसको आसानी से ये प्रक्रिया घर पे कर सकते हैं। दूसरा आता है सिरामिक्स फिल्टर आता है। सिरामिक्स फिल्टर मतलब कि वो कोनिकल शेप का होता है, उसमें सिरामिक्स का एक लेयर रहता है जिससे पानी पास आउट करके बाहर आता है। इस सिरामिक्स क्या करता है, ये छिद्र टाइप का होता है। सिरामिक्स का जो बनावट होता है ये छिद्र टाइप का होता है और लेयरिंग लेयर में होता है। जो भी अनवांटेड चीज़ होता है वो उस फिल्टर से पास करता है। तो क्या होता है कि फिल्टर उसको वहीं पर रोक लेता है और शुद्ध पानी को बाहर आने देता है, जिससे पानी क्या होता है, शुद्ध हो जाता है। अब हम बात करेंगे केमिकल मेथड। केमिकल मेथड से भी पानी को शुद्ध किया जाता है, जैसे ब्लीचिंग पाउडर। आप सुने होंगे गांव में लोग पहले ब्लीचिंग पाउडर का यूज करते थे कुआं का पानी को शुद्ध करने के लिए, मतलब कुआं में ब्लीचिंग पाउडर का पहले छिड़काव किया जाता था, जिससे होता था कि कुआं के अंदर जो भी बैक्टीरिया है, जो भी जीवाणु है, जो कुछ भी है, कीड़ा मकोड़ा, वो मर जाते थे, जिससे पानी क्या होता था, शुद्ध हो जाता था। क्लोरीन की गोली एक आती है, क्लोरीन की गोली आती है। क्लोरीन का 0.5 ग्राम की गोली से आप 20 लीटर पानी को शुद्ध कर सकते हैं।
आयोडीन, एक मेथड आपको आयोडीन होता है, इसका यूज बहुत कम किया जाता है, लेकिन इसके द्वारा भी आप दो बूंद तीन बूंद आयोडीन का घोल बनाकर एक लीटर पानी को शुद्ध कर सकते हैं। फिटकरी, फिटकरी से भी पानी को शुद्ध किया जा सकता है। फिटकरी को आप लेकर एक बाल्टी में, किसी बर्तन में आप फिटकरी को डालिएगा तो उससे भी क्या होता है कि जो उसमें जीवाणु होता है वो मर जाते हैं। इसके द्वारा भी शुद्ध पानी को किया जा सकता है। लेकिन सबसे ज़्यादा पानी का शुद्ध जो किया जाता है वो ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग किया जाता है अक्सर। ये हुआ आपको घरेलू स्तर पर पानी को कैसे शुद्ध किया जाए। और एक नया आज के दौर में इस टाइम जो चल रहा है, घर पर अक्सर लोग यूज कर रहे हैं आरओ का। आरओ का इस टाइम सबसे ज़्यादा क्रेज शहर में भी बढ़ गया है और ग्रामीण क्षेत्रों में भी आरओ का क्रेज बढ़ गया है, जिसके द्वारा पानी को शुद्ध किया जाता है। आरओ का मतलब होता है रिवर्स ऑस्मोसिस। रिवर्स ऑस्मोसिस मतलब कि इसमें पानी प्रेशर के द्वारा फिल्टर के थ्रू शुद्ध होता है, साथ साथ उसमें यूवी लाइट लगा होता है जो कि जीवाणुओं को मार देता है और पानी में जो भी जीवाणु होते हैं, जो भी वायरस होते हैं, कुछ भी होते हैं, उसको नष्ट कर देता है। दूसरा रिवर्स ऑस्मोसिस फिल्टर होता है, जिसमें प्रेशर के द्वारा बहुत हाईली लेवल फिल्टर होता है वो रिवर्स ऑस्मोसिस फिल्टर, जिसमें बहुत हाईली प्रेशर के द्वारा पानी को पास कराया जाता है और उसमें जो भी भी बैक्टीरिया, कुछ भी धूल कण, डस्ट जो कुछ भी होता है वो उसमें छन जाते हैं। आज मैं GNM1st year का।